Welcome dear students. आज हम लोग जितने भी आपके डाउट्स थे, जो भी आपने डाउट्स भेजे थे मुझे, उन सब पे एक लेक्चर बना रहा हूँ। तो लेक्चर थोड़ा लंबा हो सकता है, तीन चार क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और ये मेनली वो क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं, ठीक है। तो इससे हम जितनी भी कंसेप्ट है उसको समझने की कोशिश करेंगे और ज़्यादा टाइम नहीं है तो शुरू करते हैं। जो भी आपने डाउट्स भेजे थे, पहला सवाल जो आपने भेजा था मुझे, A theodolite what a theodolite was set up at a distance of 200 meter from a tower. एक थियोडोलाइट है जिसको 200 मीटर टावर से दूर सेटअप किया गया है। उसका एंगल है, the angle of elevation to the top of the tower was 8 degree 18 minutes. जो टॉप ऑफ द टावर तक का एलिवेशन था वो 8 डिग्री 18 मिनट्स है। While the angle of depression to the foot of the tower was 2 degree 24 minutes. Foot से जो एंगल बन रहा है वो कितना है, 2 डिग्री 24 मिनट्स का। Staff reading on benchmark of R L दे दिया है, find the height of the tower और R L of the top of the tower बोला है, ठीक है। तो इसको हम लोग देखते हैं, बनाते हैं। सबसे पहले फिगर बनाते हैं। आपको हम मैं बताया हूँ कि फिगर बना लेंगे तो सब चीज़ें ईजी हो जाएंगी आपके लिए, ठीक है। तो एक टावर है, उसने कहा एक टावर है, ठीक है। इसको हम लोग ट्रायंगुलेशन से बनाते, वो, जो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग है उससे बनाएंगे तो जल्दी बन जाएगा, ठीक है। ये मान लीजिए एक टावर है आपका, ठीक है। अब उसने क्या बोला, एक थियोडोलाइट को सेटअप किया गया है यहाँ पर, जिसका जो आपको देखो आर एल कितना दिया हुआ है, 248.362 मीटर्स, मतलब मीन सी लेवल से कितना डिस्टेंस है, ठीक, करेक्ट। अब ये इसका होगा क्या, लाइन ऑफ साइट, और लाइन ऑफ साइट से यहाँ तक का जो डिस्टेंस दिया हुआ है आपको क्वेश्चन में, R L of the tower, अच्छा ठीक है, ये क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है, वो यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, पर आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ। वो आर एल आपको जो दिया हुआ है उसमें क्वेश्चन में वो दिया हुआ है 1.286 मीटर्स, ठीक है। मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, वो आपको हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो आप लोगों ने क्वेश्चन भेजा था उसमें दिया हुआ है, इसमें वो थोड़ा सा एडिटिंग एरर है, ठीक। तो कितना है यहाँ पर 1.286 मीटर्स का ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या बोला उसने कि एक एंगल ऊपर बन रहा है, कहाँ तक का, टॉप ऑफ द टावर तक का, ये एक टॉप ऑफ द टावर, और एक एंगल कहाँ बन रहा है, नीचे फुट तक बन रहा है, ठीक। तो जो ऊपर वाला एंगल है वो कितना बना, 8 डिग्री 18 मिनट्स का, और जो नीचे वाला एंगल बना वो कितना बना, 2 डिग्री 24 मिनट्स का, करेक्ट, इतना ही है। तो मैं इसको मान लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक एच वन है, यहाँ से यहाँ तक एच टू है, ठीक है, सॉरी ये यहाँ से एंड तक पूरा एच टू है और ये टोटल हाइट जो है मेरी उसको मैं कैपिटल एच के बराबर मान लेता हूँ, करेक्ट, सिंपल, कुछ नहीं किया, ठीक। और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो 200 मीटर्स का है, ठीक, जिसको मैं डी से रिप्रेजेंट करता हूँ। इतना ही है, नॉर्मल सिंपल, और कुछ। चलो तो अब मेरे को अगर यहाँ तक का आर एल चाहिए है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ तक का है मेरे पास, इसमें इसको प्लस कर दूंगा, तो two forty eight point three six two plus one point two eight six metres, ठीक है, that will come out to be two forty eight, two forty nine, जब मैं इसको प्लस करूँगा तो कितना आएगा, two forty nine point six four eight metres, ठीक है। चलो करते हैं इसको। सबसे पहला क्या है, आर एल, मुझे क्या दिया हुआ है, R L of instrument station कितना दिया हुआ है मेरे को, two forty eight point three six two metres, correct. Therefore height of instrument, height of instrument कितनी हो जाएगी मेरी, two forty eight point three six two plus one point two eight six, that will come out to be two forty nine point six four eight metres, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, कौन कौन से दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, जब आप देखोगे इनको तो पहला ट्रायंगल ये वाला, ये, ठीक। अब मैं इसको एक नाम दे देता हूँ, यहाँ ए, नीचे फुट को बी, इसको सी, बीच को, ठीक है। तो एक ए बी सी बन रहा है और एक ये वाला ट्रायंगल बन रहा है, कौन सा, सी बी ओ, एक ओ ए सी बन रहा है, ये देखो ओ ए सी, और एक सी ओ बी, ये दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं आपके, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर इन ट्रायंगल्स में मेरी प्रॉपर्टी लगा सकता हूँ, कौन सी ट्रिग्नोमेट्री वाली। तो पहले लिखता हूँ from triangle A O C, इसमें मेरे को अगर टेन थीटा लगाना है तो टेन थीटा मेरा क्या हो जाएगा, डी बाय टेन थीटा मेरा क्या हो जाएगा, एच वन बाय डी। ये देखो एच वन, टेन थीटा क्या होता है हमारा, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। इसका परपेंडिकुलर कितना है, एच वन, ये एच वन है और बेस कितना है, डी, ठीक है। तो इस हिसाब से मेरा क्या आ जाएगा, H one will come out to be D into tan theta one, ठीक, थीटा वन है, एक कोई थीटा वन मान लेता हूँ इसको और इसको थीटा टू मान लेता हूँ, ठीक है, करेक्ट। तो जब यहाँ पर मैं वैल्यू पुट करूँगा तो मेरे को एच वन की वैल्यू मिल जाएगी। कैसे, डी की वैल्यू मेरे पास टू हंड्रेड पहले से है, tan eight degree eighteen minutes question में दिया हुआ है, तो H one will come out to be twenty nine point one seven six metres, correct. अब दूसरा ट्रायंगल कौन सा है मेरा, फ्रॉम triangle B O C, इसमें भी टेन थीटा लगाऊंगा, तो अब tan theta two is equals to, यहाँ पर टेन थीटा वन था, देखो टेन थीटा वन था, वहाँ टेन थीटा टू हो जाएगा, तो this one will come out to be H two by D, तो ये क्या हो जाएगा H two is equals to D tan theta two. Clear. अब मैं यहाँ पर एच टू निकालना है मेरे को, डी की वैल्यू टू हंड्रेड, ठीक, और टेन इंटू थीटा, थीटा कितने दिया हुआ था टू डिग्री, ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर दिया हुआ है ना क्वेश्चन में two degree twenty four minutes, नीचे वाला कितना है two degree twenty four minutes, ठीक है, तो कितना है यहाँ पर पुट कर दूँ two degree twenty four minutes, ठीक है, तो H two will come out to be eight point three eight metres, ठीक। अब ये मेरा टावर था पूरा, यहाँ बीच से डिवाइडेड था, एक मेरी एच वन की वैल्यू आ गई, एक मेरी एच टू की वैल्यू आ गई। अब मेरे को टोटल एच चाहिए तो मैं क्या करूँगा, total height is equals to H is equals to H one plus H two. Clear. अभी पीछे एच वन निकाला है मैंने, एच वन कितना निकाला twenty nine point one seven six plus अभी ऊपर एच टू कितना निकाला eight point three eight metres, तो कितना आ गया टोटल एच मेरा बताओ thirty seven point five three six metres, correct. ठीक, अब मेरे से ये सवाल ने पूछा था कि टोटल हाइट कितनी है, तो मैंने निकाल दी टोटल हाइट। अब मुझसे क्या पूछा है निकालने के लिए, अब मुझसे क्या पूछा है आर एल निकालने बोला है। आर एल कहाँ का, top of the tower, R L of top of the tower, ठीक है। तो मेरे को पहले हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट दिया हुआ है, अभी हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाला था ना हमने पीछे, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाला था, सबसे पहले हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाला था, कितना निकाला था two forty nine point six four eight metres. देखो सबसे पहले हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाला था, ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाला था यहाँ पर, ठीक, two forty nine point six four eight metres, correct. Plus अब इसकी हाइट कितनी है, एच वन प्लस करेंगे, यहाँ पर देखो यहाँ तक तो है मेरे पास हाइट, ठीक, यहाँ तक की हाइट है ना मेरे पास, यहाँ तक की हाइट कितनी है ये है, ठीक। अब यहाँ से मेरे को ऊपर तक जाना है तो मैं एच वन को उसमें प्लस कर दूंगा, करेक्ट। तो जब एच वन को उसमें मैं प्लस करूँगा तो एच वन मेरे पास कितना है twenty nine point one seven six metres. तो जब मैं इसको प्लस करूँगा तो मेरा कितना आएगा two seventy eight point eight two four metres. Clear, समझ में आया? ये आपका था पहला प्रश्न जो आपने भेजा था, ठीक। दूसरा प्रश्न जो आपने भेजा था वो कुछ ये है। अब इसको एक बार पढ़ो तो आपको समझ में आएगा क्या लिखा है। डिटरमाइन द ग्रेडियंट्स, हमें इसमें ग्रेडियंट निकालना है, ठीक। Determine the gradient from a point A to a point B, A से बी तक ग्रेडियंट निकालना है फ्रॉम the following observations. नीचे ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं मेड विद अ टैकोमीटर, एक टैकोमीटर के साथ एक ऑब्जर्वेशन नीचे जो दिया है वो बनाया है जो कि एनालिटिक लेंस के साथ फिक्स है, और कांस्टेंट दे दिया है हंड्रेड, ठीक है। एक कांस्टेंट दे दिया हंड्रेड, एक नहीं दिया तो उसको हम जीरो मान लेंगे, करेक्ट। अब नीचे एक ऑब्जर्वेशन दिया है आपको, एक इंस्ट्रूमेंट स्टेशन है पी, जहाँ से हमने ए भी देखा है, जहाँ से हमने बी भी देखा है, उसकी बियरिंग कितनी है ए की 134 डिग्री और बियरिंग है बी की कितनी 224 डिग्री। वर्टिकल एंगल्स कितने हैं 10 डिग्री 32 मिनट्स और 5 डिग्री 6 मिनट्स, ठीक। और दोनों प्लस में है ना, अगर नहीं दिया हुआ है तो प्लस में, अगर माइनस में होता तो दे देता, माइनस मतलब डिप्रेशन और प्लस मतलब एलिवेशन, करेक्ट। और आपको स्टाफ रीडिंग्स दे दी हुई है यहाँ पर, ठीक है। तो आपको इसमें क्या निकालना है, ग्रेडियंट निकालना है, कहाँ से, ए से लेकर बी तक का। तो जो ग्रेडियंट हमें निकालना है वो हम कैसे निकालते हैं, जो उसका वर्टिकल डिस्टेंस होता है उसका डिफरेंस is gradient, clear, ठीक। तो पहले हम एक फिगर बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक। फिगर बनाते हैं, देखो फिगर कैसे बनाएंगे हम। पहले हमारे पास क्या है, पी है एक स्टेशन, चलो यहीं पर बनाते हैं। एक स्टेशन मान लिया मैंने, पी है, ठीक है। वहाँ से ए को देखा जब, ये पी है यहाँ पर स्टेशन मेरे पास, ठीक है। वहाँ से जब हमने ए को देखा तो ए कुछ ऐसा दिखा यहाँ पर, ठीक है। और जब बी को देखा तो बी कुछ ऐसा दिखा यहाँ पर, ठीक है। समझ में आया, ऐसे दिखा ना। अब इसकी बियरिंग है, जैसे ए है, ए को मैं अलग से बनाता हूँ, इस ए को अलग से बनाया, ये देखो ये कितनी बियरिंग है, यहाँ से यहाँ तक 90 होता है, यहाँ से यहाँ तक 180 होता है, ठीक है, करेक्ट है। तो ये 134 डिग्री है, यहाँ से यहाँ तक 134 डिग्री है बियरिंग, ठीक। उसके बाद सेम बी, बी को बनाया, बी ऐसे है तो वो कितना है 224 है, तो 224 कुछ यहाँ पर होगा, तो 224 डिग्री, समझ में आया, ठीक है। अब इसको आगे हम लोग जब ए को मेजर करेंगे तो ए पे उसने कुछ हमें वर्टिकल एंगल दिया हुआ है और स्टाफ रीडिंग दी हुई है, ठीक। तो यहाँ पर मैं अपना इंस्ट्रूमेंट रखता हूँ और ए को हमने मेजर किया है, थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट इधर कर लेते हैं। ए को हमने मेजर किया है, अभी जैसे पीछे फिगर बनाया हमने, तो कुछ इस टाइप से फिगर बनेगा मेरा, करेक्ट है। और जो ये एंगल दिया हुआ है मेरे को कितना दिया है, 10 डिग्री और 32 मिनट्स, करेक्ट, क्लियर हुआ चीज़। अब यहाँ से मेरे को जो स्टाफ रीडिंग निकालनी है, स्टाफ रीडिंग कैसे निकालूंगा, ये देखो यहाँ पर तीन वैल्यूज दी है, लास्ट माइनस फर्स्ट कर दूंगा, मेरे को स्टाफ रीडिंग मिल जाएगी, ठीक है। कर दूँ, कितना है 2.470 minus 1.360, that will come out to be 1.11 metres, ठीक। यहाँ से मेरे को डी की वैल्यू चाहिए, डी क्या होता है, यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू को मैं डी बोलता हूँ, D चाहिए तो क्या होगा, D K S cos square theta plus C sine theta. अब ये ज़ीरो हो जाएगा, क्यों ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि मेरे को क्वेश्चन में एक ही कांस्टेंट की वैल्यू दी है, दूसरा कांस्टेंट को मैं क्या ले लेता हूँ, ज़ीरो, एडिटिव कांस्टेंट ज़ीरो होता है, ठीक है, तो वो ज़ीरो हो जाएगा। तो K S cos square theta, K की वैल्यू कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, हंड्रेड इंटू एस ऊपर निकाला one point one one into cos ten degree thirty two minutes, ठीक, square. When I'll put this in calculator, I'll get one hundred seven point three meters, ठीक है। अब सेम v निकालना है, what is v, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को मैं v बोलता हूँ, ठीक है। तो v निकालना है तो v का फॉर्मूला क्या होता है, K S sine two theta by two plus C cos, तो वो ज़ीरो हो जाएगा, तो उधर का मैं लिख ही रहा हूँ, ठीक है। तो k क्या है मेरा, hundred into one point one one into sine two theta. जब मैं साइन टू थीटा निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, twenty one degree four minutes, ये ten degree thirty two minutes है, जब उसको मैं टू नहीं करूँगा तो ठीक, अपॉन टू। We, we की value when I put this value in calculator, what I get, nineteen point nine five metres, correct. ये आया। अब मेरा ये जो बीच से यहाँ तक का वैल्यू, ये वाला वैल्यू जो है यहाँ से यहाँ तक जो वैल्यू है वो कितना दिया हुआ है, ये जो बीच वाला वैल्यू है one point nine one five metres, one point nine one five metres. तो मेरे को क्या चाहिए, डिफरेंस इन एलिवेशन चाहिए, तो निकाल लूँगा मैं difference in elevation between A and instrument axis, कितना आएगा मेरा नाइनटीन पॉइंट नाइन फाइव, अभी वी ऊपर निकाला उसमें से माइनस कर दूंगा one point nine one five, this value बीच वाली। तो जब I put this in calculator I will get eighteen point zero three five metres, clear. अब नेक्स्ट क्या है, मेरे को ऑब्जर्वेशन लेना है, ये तो हो गया किसके बीच, पी और ए के बीच। अब मेरे को लेना है, इंस्ट्रूमेंट मेरा है पी पे, मेरे को लेना है कहाँ पर, बी पे ऑब्जर्वेशन, ठीक। और ये एंगल मेरे को दिया हुआ है कितना, फाइव डिग्री सिक्स मिनट्स, ठीक है। फिर वही सेम प्रोसीजर, एस की वैल्यू निकालूंगा मैं, आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो लंबा होता जाएगा। Two point seven zero five minus one point zero six five कितना आएगा, one point six four metres, correct. फिर से डी की वैल्यू निकालना है, K S cos square theta hundred into one point six four into cos square five degree six minutes, clear. When I'll put this in calculator, what value I'll get, one sixty two point seven meters, ठीक। V निकालना है with similar procedure, K S sin K S sine two theta by two hundred into one point six four into sine ten degree twenty four minutes. अब ये ten degree twenty four minutes कैसे आया, साइन टू थीटा है ना, मल्टीप्लाई किया, V is equals to fourteen point five two one metres. Clear. अब वही सेम सेम प्रोसीजर, डिफरेंस निकालना है मुझे, तो difference in elevation, difference in elevation between B and instrument axis. Instrument axis किसको बोलते हैं, ये जो चल रही है ना लाइन, इसको इंस्ट्रूमेंट एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। तो कितना आएगा, ऊपर वी की वैल्यू निकालना है हमने fourteen point five two one minus बीच वाली वैल्यू कितनी दी हुई थी मेरे को उसमें, मेरे क्वेश्चन में one point eight eight five, तो कितना आ गया difference in elevation, twelve point six three six metres, correct. समझ में आया। अब जो लास्ट मेरे को बोला था क्या निकालने के लिए, ग्रेडियंट निकालने के लिए, तो मैं उसको निकाल लेता हूँ। Gradient from A to B कितना आ जाएगा ग्रेडियंट मेरा, देखो डिस्टेंस कितना है मेरे पास, ए से बी तक का निकाला था one hundred seven point three metres, देखो निकाला था ना, ये देखो डिस्टेंस निकाला था one hundred seven point three metres, और बी का निकाला था कितना, one hundred sixty two point seven metres, correct. और डिस्टेंस बी पी कितना है, one sixty two point seven metres, ठीक। अब हमारे को एंगल दिया हुआ था, एंगल ए पी बी हमें निकालना है। ए पी बी कैसे निकालेंगे, ये जो स्टार्टिंग में एंगल बनाया था ना हमने, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल निकालना है, तो what will do, this minus this, clear. Two twenty four degree minus one thirty four degree, तो this will come out to be ninety degree. Ninety degree मतलब मेरा ट्रायंगल बन गया। तो ये मेरा पी था, ये मेरा ए था जो, अ, उस वाले में, और ये बी था। तो जब नाइन्टी डिग्री बन गया तो मैं यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगा लूँगा, ठीक है। तो A B is equals to, A B का square is equals to A P का स्क्वायर प्लस बी पी का स्क्वायर, ठीक है। ये हाइपोटेनियस हो गया, ये नाइन्टी डिग्री बना मेरा, तो देखो नाइन्टी डिग्री बन गया तो करेक्ट, ठीक। तो अब A B is equals to under root one hundred seven का स्क्वायर, one hundred seven point three का स्क्वायर प्लस one sixty two point seven का square, this will come out to be one ninety four point nine metres, clear. अब एलिवेशन का डिफरेंस चाहिए, तो मतलब ए ऊपर है बी ऊपर है, तो डिफरेंस इन एलिवेशन ये मैंने कैसे निकाला, अभी अभी दोनों वी निकाला है मैंने, ए से बी तक, पी से ए तक का भी वी निकाला और पी से बी तक का भी वी निकाला, दोनों को माइनस कर देंगे तो कितना डिफरेंस है पता चल जाएगा कौन ऊपर है। तो ऊपर वाले का था मेरा eighteen point zero three five minus twelve point six three six, this will come out to be five point three nine nine metres. मेरे को क्या पता चल गया, ए ऊपर है, ए बीइंग हायर, आप ऐसे लिखोगे, ठीक है, करेक्ट, ठीक। अब मुझे चाहिए ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट निकाल लेता हूँ। Gradient from A to B कितना हो जाएगा मेरा gradient five point three nine nine upon कितना डिस्टेंस है, देखो distance one point nine, sorry one ninety four point nine metres. जब इसको पुट करेंगे तो हमेशा आप याद रखना, जब भी आप ग्रेडियंट निकालोगे ना तो आपको कैसे निकालना है, one in thirty six point one, मतलब इसको काटोगे तो इसको वन आएगा, इसको काटोगे थर्टी सिक्स पॉइंट वन आएगा, ठीक। This is your gradient. Clear question, समझ में आया, ठीक। अगला प्रश्न, ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा धीरे धीरे से समझने का प्रयास करिएगा आप लोग, ठीक है। क्या है क्वेश्चन में, following observations were taken from two traverse station, दो ट्रेवर्स स्टेशन बनाए गए हैं, स्टेशन ए और बी, ठीक है, और by means of tachometer, tachometer से बनाए गए हैं, जिसको एनालिटिक लेंस से फिक्स किया गया है। इसमें भी इंस्ट्रूमेंट का जो हमको कांस्टेंट दिया गया है हंड्रेड दिया गया है, ठीक है, मतलब एक को हमको अज्यूम करना जीरो है, बहुत सरल है, ठीक है। अब इंस्ट्रूमेंट स्टेशन पहला ए है, दूसरा बी है। जब इंस्ट्रूमेंट स्टेशन ए है तो स्टाफ स्टेशन क्या है, सी है। जब इंस्ट्रूमेंट स्टेशन बी है तो स्टाफ स्टेशन क्या है, डी है, ठीक। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कितना है, वन पॉइंट थ्री एट और वन पॉइंट फोर टू। उनकी बियरिंग फिर दे दी हुई है हमें, वर्टिकल एंगल दे दिया हुआ है। अब क्या है, जब ए नीचे है तो सी कैसा है, ऊपर है। सी कहाँ पर है, ऊपर है। ए यहाँ पर है तो सी यहाँ पर है। ये बनेगा ना two twenty six degree thirty minutes, ठीक है। तो वर्टिकल एंगल कैसा है, टेन डिग्री ट्वेल्व मिनट्स ऊपर है, ठीक है। लेकिन जब बी ऊपर है तो डी नीचे है, यहाँ बी है, ठीक है, <coughs> सॉरी, यहाँ पर बी है तो डी कहाँ पर है, नीचे साइड पर है। ये देखो डी यहाँ पर है, ठीक, समझ में आया। डी हमेशा कैसा है, नीचे है। तो ये देखो माइनस में है, minus twelve degree thirty minutes, और दोनों का हमें क्या दे दिया हुआ है, स्टाफ रीडिंग दे दिया हुआ है, ठीक है। अब आपको नीचे कोऑर्डिनेट ऑफ स्टेशंस दिया हुआ है, एक कोऑर्डिनेट दिया हुआ है ए का स्टेशन का two one two point three north, मतलब ऊपर की ओर, और one eighty six point eight west, यानी कि ऐसा बोलते हैं ना नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो वेस्ट की तरफ दिया हुआ है एक और एक ऊपर की तरफ दिया हुआ है। इसका भी बी का भी कैसा दिया हुआ है, एक ऊपर की तरफ दिया हुआ है, एक इधर की तरफ दिया हुआ है, ठीक है। आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो सब क्लियर होते जाएगा।
क्या बोला निकालने को? Compute the length and gradient of line C D if B is six point five zero metre higher than A. अगर बी ए से साढ़े छः मीटर ऊपर है तो बता दो मेरे को कि ग्रेडियंट कितना है, ठीक। सिर्फ ग्रेडियंट निकालना है हमें, तो बहुत सारी चीज़ें निकालना पड़ेगा इसमें। सबसे पहले हम शुरू करते हैं, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था, एस की वैल्यू निकालते हैं, डी की वैल्यू निकालते हैं, वी की वैल्यू निकालते हैं, फिर आगे बनाते हैं, ठीक है। तो एस की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे। बार बार मैं ये पेज निकाल के टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, ये बता देता हूँ, ठीक। इसमें से एस की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, ठीक। ये मेरा वर्टिकल एंगल है, ठीक, ये बियरिंग है, दोनों को माइनस करूँगा तो मेरे को बियरिंग मिल जाएगी। ये मेरा हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। चलो निकालूँ, सबसे पहले निकाल लेते हैं observation from A to C, ठीक है। ए टू सी से ऑब्जर्वेशन किया तो एस मेरे को मिला, एस कितना मिला, two point four two five minus zero point seven six five, this will come out to be one point six six metres, ठीक है। फिर ए से सी का डिस्टेंस, जिसको मैं डी से रिप्रेजेंट करता हूँ, कितना आएगा, K S cos square theta. फिर से सी वाला साइड नहीं लिया क्योंकि ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। तो हंड्रेड इंटू एस की वैल्यू ऊपर निकाला one point six six cos square ten degree twelve minutes, correct. तो this will come out to be one sixty point eight metres, okay. अब वी की वैल्यू चाहिए तो वी क्या होता है, K S sine two theta by two, ठीक। ये कितना हो जाएगा, hundred into one point six six by two, ठीक है, इंटू साइन टू थीटा है तो ये कितना हो जाएगा, twenty degree twenty four minutes. ये टेन डिग्री ट्वेल्व मिनट्स, इसको टू से मल्टीप्लाई किया तो वी की वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, twenty eight point nine three one metres, ठीक। नाउ अब, अब, अब हमें कुछ एज्यूम करना पड़ेगा। अब हम एज्यूम कर लेते हैं यहाँ पर कि हमारे एक एलिवेशन है ए का, एक एलिवेशन हम हंड्रेड एज्यूम कर लेते हैं। जब भी आपको एलिवेशन नहीं दिया होगा तो आप एज्यूम कर सकते हो, ठीक है। Let the elevation of A कितना है, हंड्रेड मीटर्स, ठीक है। तो आर एल ऑफ सी कितना आ जाएगा, आर एल ऑफ सी निकालना है मुझे, कितना आएगा, पहले ए पे हंड्रेड है प्लस उसका हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कितना दिया हुआ था वन पॉइंट थ्री एट है ना, फिर उसके बाद प्लस कितना आया मेरा ऊपर देखो V twenty eight point nine three one minus R, R मतलब ये बीच वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू माइनस are, तो कितना है one point five nine five, clear. जब मैं इसको पुट करूँगा calculator, I get one twenty eight point seven one six metres, correct. समझ में आया? पहला ऑब्जर्वेशन हो गया। अब निकालते हैं observation from B to D, B से डी तक का ऑब्जर्वेशन निकालते हैं। S is equals to two point eight six zero metres minus zero point eight two zero, this will come out to be two point zero four zero metres, ठीक है। अब निकालना है मेरे को Distance, distance B D that will be D is equals to K S cos square theta, कितना है हंड्रेड इंटू ऊपर अभी निकाला two point zero four into cos square कितना दिया हुआ था क्वेश्चन में ट्वेल्व डिग्री थर्टी मिनट्स, क्योंकि ये डिप्रेशन में है, ठीक है। तो आपको सिर्फ फार्मूला चेंज है इसमें और कुछ नहीं, और क्योंकि फार्मूला सी में चेंज है सिर्फ, ठीक है, यहाँ पर K S cos square theta plus C sine theta करते हैं, माइनस सी साइन थीटा, तो इसमें सिर्फ फार्मूला में चेंज है, बाकी और कुछ चेंज नहीं है, ठीक है। और सी है ही नहीं इसमें, सी है ही नहीं तो कोई मतलब ही नहीं है, सी नहीं है मतलब C is equal to zero है ना, तो इसके बाद वाला एक्सप्रेशन जीरो हो गया है, ठीक है, करेक्ट है। चलो जब इसको हम पुट करेंगे तो डी की वैल्यू कितनी आएगी मेरी, one hundred ninety four point four metres, correct. अब वी चाहिए मुझे, वी क्या है, K S sine two theta by two, ठीक है। तो hundred into two point zero four into sine two से मल्टीप्लाई किया, जब टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या मिलेगा मुझे, sine twenty five degree upon two. तो वी की वैल्यू कितनी आ गई मेरी, forty three point one zero seven metres, ठीक है। अब मेरे को आर एल चाहिए, तो R L of B is equals to hundred plus six point five zero is equals to one hundred six point five zero metres, ठीक है। अब आर एल ऑफ डी चाहिए तो कितना आएगा, R L of B one hundred six metres, ये R L of B assume किया ना, इसमें हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट को प्लस किया है, ठीक है। अब देखो आगे बढ़े तो ये one hundred six point zero plus इसमें height of instrument one point four two minus forty three point one zero seven minus one point eight four. अच्छा इसे माइनस क्यों किया, क्योंकि डिप्रेशन में है, अगर बी ऊपर है डी नीचे है तो डिप्रेशन में है, इसलिए माइनस किया, ठीक है। जब I put it this in calculator तो कितना आएगा मेरा, sixty two point nine seven three metres, correct, ठीक। ये मेरा निकल गया दोनों का वो। अब मुझे निकालना है ग्रेडियंट। ग्रेडियंट के लिए सबसे पहले मेरे पास लेंथ है, लेंथ ऑफ ए सी कितना है, लेंथ ऑफ ए सी मेरा अभी अभी निकाला पीछे one hundred sixty point eight metres, ठीक है। और रियर बेयरिंग ऑफ ए सी जो मेरे क्वेश्चन में दिया हुआ है, कितना दिया हुआ था मेरे को क्वेश्चन में, two hundred twenty six point thirty, sorry two hundred twenty six degree thirty minutes, ठीक है। अब ऐसा देखो, ये आपका नाइन्टी डिग्री है, ये नाइन्टी डिग्री है, ये अनदर नाइन्टी डिग्री है, ठीक। तो यहाँ से मैं चलूँगा, एक कोई लाइन होगी यहाँ तक, तब वो आएगा कितना, two hundred twenty six degree thirty minutes, correct.
यही होगा। तो ये मेरा साउथ है। अब मैं साउथ से वेस्ट की तरफ कितना गया, ये तो 180 डिग्री हो गया, यहाँ से यहाँ तक 180 डिग्री। तो जब मैं माइनस करूँगा 226 डिग्री 30 मिनट्स माइनस 180 डिग्री, तो कितना आएगा मेरा 46 डिग्री 30 मिनट्स, यही आएगा। मतलब ये जो एंगल है यहाँ से यहाँ तक का, ये angle is 46 degree 30 minutes, correct, जो कि कहाँ से है, साउथ से लेकर वेस्ट तक। This is quadrantal bearing, quadrantal circle bearing में पहुँच गया। तो यहाँ पर मैं इसको 226 डिग्री 30 मिनट्स ना लिख करके मैं लिख सकता हूँ साउथ से कितना चला मैं, 46 डिग्री 30 मिनट्स टूवर्ड्स वेस्ट, ठीक है। और एसी कैसे किधर है मेरा, थर्ड क्वाड्रेंट में है, किधर है, थर्ड क्वाड्रेंट में है, ठीक, करेक्ट। अब latitude, latitude what is latitude, जो भी इस लाइन की वैल्यू होती है that is latitude, जो इस लाइन की वैल्यू होती है वो डिपार्चर। तो ये अगर वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, तो ऊपर जितना भी लैटिट्यूड होगा वो सब पॉजिटिव होगा, नीचे जितना भी होगा सब नेगेटिव होगा। ये एक्स एक्सिस है तो इधर जितना भी होगा इस साइड वो पॉजिटिव होगा, इधर जितना भी होगा इस साइड वो नेगेटिव होगा, क्लियर। तो अब मुझे लैटिट्यूड चाहिए किसका, ए से सी तक का। तो जब मैं ए से सी तक का लैटिट्यूड लिखता हूँ, लैटिट्यूड स्टार्टिंग में आपको फिगर बताया था ऑफ ए सी, ए सी देखो ए सी यहाँ से गया है ना, ये नीचे साइड है, ठीक, ए यहाँ पर ऊपर है और सी नीचे है, देखो 226 डिग्री बियरिंग दिया है ना मुझे, तभी तो यहाँ से यहाँ तक जा रहा है। तो ए सी नीचे है तो लैटिट्यूड नीचे है, तो नीचे है तो माइनस में आएगा, माइनस कितना, माइनस वन सिक्सटी पॉइंट एट जो ये निकाला है into cos 46 degree 30 minutes. क्यों कॉस, क्योंकि कॉस इसके साथ लगा हुआ है, हमारा एंगल किसके साथ लगा हुआ है, देखो ऐसे है ना, एंगल यहाँ लगा हुआ है 46 डिग्री 30 मिनट्स। ये लाइन कितने की है हमारी, लाइन है डिस्टेंस 160.8 मीटर्स, मैकेनिक्स वाला। माइनस कैसे आया, लेटीट्यूड है क्योंकि नीचे है, वाई में है, ठीक है। When I'll put this in calculator, I'll get minus one hundred ten point seven. अब मुझे चाहिए departure, departure of AC, departure of AC कितना हो जाएगा, minus one hundred sixty point eight into sine forty six degree thirty minutes. ये डिपार्चर है, ठीक है, इस तरफ है, तो मैं अभी अभी बताया जब भी इस तरफ होगा एक्स तो डिपार्चर माइनस हो जाएगा, ठीक है। When I'll put this in calculator, I'll get 116.6, ठीक, समझ में आया। अब सिमिलरली बी के लिए चाहिए, बी से डी तक के लिए, तो यहाँ पर लिखूँगा मैं लेंथ ऑफ बी डी, वो भी निकाला है अभी पीछे 194.4 मीटर्स, और फिर rear bearing of B D कितना है, ये माइनस करेंगे वैसे ही सेम, तो नॉर्थ 84 डिग्री और 45 मिनट्स ईस्ट आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही आप माइनस करोगे सेम तो आपका जब आप माइनस करोगे तो सेम आपका यहाँ पर निकल के ये आ जाएगा, ठीक है। And B D is in first quadrant, B D जो है हमारा वो कैसा है, फर्स्ट क्वाड में है, ठीक है, समझ गए। अब ग्रेडियंट निकालना है तो सबसे पहले क्या लिखते हैं हम, हैंस बी डी, सॉरी, अब मुझे ग्रेडियंट निकालना है, सबसे पहले टोटल लैटिट्यूड तो लैटिट्यूड ऑफ बी डी कितना आया, 194.4 कॉस 84 डिग्री 45 मिनट्स, ठीक है। अब बी डी का निकालना है तो क्या हो जाएगा, सेम निकाला 17.8, बी डी के लिए निकाल रहे हैं ना आप, तो ये वन थर्टी नाइन्टी फोर और कॉस 84। अब ऐसे डिपार्चर निकालूंगा, departure of B D is equals to 194.4 sine 84 degree 45 minutes, okay. तो कितना आ गया, प्लस 193.6, करेक्ट। अब टोटल लैटिट्यूड निकालना है, now total latitude is equals to 194.4, oh, sorry, total latitude कितना आ जाएगा मेरा, ए का, ए के लिए कितना था, of A, total latitude of A, A के लिए क्वेश्चन में दिया हुआ था 212.3। देखो क्वेश्चन में आपको दिखा देते हैं, ये देखो ऐसे बी के लिए 102 दिया हुआ है ना, डिपार्चर की वैल्यू ये दी हुई है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, 212.3। और हमने अभी निकाला, इसमें हमको जोड़ना है at latitude of A C, A से सी तक हमने निकाला है अभी कितना, minus one hundred ten point seven, तो लैटिट्यूड कितना आ जाएगा मेरा, मेरे पास लैटिट्यूड कितना आ जाएगा इसमें, total latitude of C, latitude of C कितना आ जाएगा, अभी इसको निकालेंगे तो 101.6, करेक्ट। उसके बाद डिपार्चर चाहिए, तो टोटल डिपार्चर ए का कितना है, minus one eighty six point, point eight, ठीक है। अब माइनस क्यों ले रहा हूँ मैं इसमें, सोचने की बात है, माइनस क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि वेस्ट दिया था मेरे को क्वेश्चन में, आप देखो कि वेस्ट दिया था, तो मैंने आपको बताया जब भी इस तरफ होगा एक्स के लिए तो वो माइनस होगा, ठीक है। और टोटल डिपार्चर अभी एसी का कितना निकाला, एसी का कितना निकाला total departure, minus one hundred sixteen point six, तो टोटल डिपार्चर फॉर सी कितना हो गया मेरा, Minus three hundred three point four, correct. ठीक है, अब सिमिलरली टोटल लैटिट्यूड में बी के लिए निकाल लूँगा। Similarly total latitude of B कैसे निकालूंगा, बी क्वेश्चन में दिया हुआ है one hundred two point eight और मैंने अभी अभी बी डी के लिए कितना निकाला है सेवनटीन पॉइंट एट, तो मेरा कितना आ जाएगा value total latitude of D, D के लिए टोटल लैटिट्यूड कितना आ जाएगा one hundred twenty point six, correct. अब टोटल डिपार्चर फॉर बी कितना है, टोटल डिपार्चर फॉर बी कितना निकाले थे उसको हम, uh, कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, minus ninety six point four, ये दिया हुआ है टूवर्ड्स साउथ, तो साउथ जब दिया हुआ है तो सॉरी डिपार्चर टूवर्ड्स वेस्ट दिया हुआ है तो माइनस में रहेगा, ठीक है। अब बी डी तक का हमने अभी कितना निकाला है one ninety three point six, दोनों को हम जब ऐड करेंगे तो कितना आएगा ninety seven point two, clear. अब मेरे को कोऑर्डिनेट्स चाहिए, दस the total coordinate of the point C and D कैसे निकालेंगे, माइनस करके latitude of line C D कैसे पता चलेगा, total latitude of D minus total latitude of C, तो कितना है one twenty minus one hundred one point six, ठीक, कितना आ जाएगा ये नाइनटीन पॉइंट ज़ीरो। सेम क्या करेंगे, डिपार्चर निकालना है टोटल, तो कैसे करेंगे, दिस माइनस दिस, ठीक है। तो total departure of line C D ninety seven point two minus, अब वो माइनस में पहले से था three zero three point four, तो कितना आ जाएगा plus four hundred point six, ठीक है। फिर से सेम चीज़, हमारा जो लाइन बना वो नाइन्टी डिग्री बना, तो हमें C D is equals to under root nineteen का स्क्वायर प्लस फोर हंड्रेड का स्क्वायर, कितना आ जाएगा four hundred one point one metre, correct. Now अब मुझे चाहिए ग्रेडियंट सी डी, तो कितना आ जाएगा ग्रेडियंट सी डी, इसको निकालेंगे जब हम जब निकालेंगे इसको तो हमने कैसे निकाले, ग्रेडियंट कैसे निकालते हैं, टोटल लैटिट्यूड लाइन मतलब nineteen by four hundred one, this will come one in six point one, क्लियर, समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है हमारा? The following perpendicular offset were taken from a chain to an irregular boundary. इसमें इरेगुलर बाउंड्री में है, ठीक है, एक चेन से लिया गया ऑब्जर्वेशन है जिसमें चेनेस दिया हुआ है, ऑफसेट दिया हुआ है, करेक्ट। अब अगर ये इरेगुलर नहीं होता तो हम इसे, इसमें सिम्पसन रूल लगा सकते थे, ट्रेपेजॉइडल रूल लगा सकते थे, बट अब ये इरेगुलर हो गया है तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो हमें चेनेस दिया हुआ है और ऑफसेट दिया हुआ है। आपको मैंने कहा फिगर बना लीजिए, आपके लिए सब कुछ आसान हो जाएगा, ठीक। फिगर बना ले, चलो फिगर बनाते हैं। मान लो ये पहला लाइन ए है, दूसरा बी है, पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट, ये ओ यहाँ पर शुरू हो रहा है तो यहाँ पर चेनेज है ज़ीरो मीटर, ज़ीरो मीटर पे मेरा कितना है ऑफसेट 15.5 मीटर का, ठीक है, दोनों मीटर्स में है, ठीक। फिर मैं पहुँचा यहाँ से 10 मीटर पे, तो मेरा ऑफसेट कितना हो गया 26.2, ये इससे थोड़ा सा बड़ा हो गया 26.2। फिर कहाँ पहुँचा मैं 25 मीटर पे जब, तो थोड़ा सा और बड़ा हो गया, कितना हो गया 31.8। फिर आया थोड़ा सा और आगे, कितना आया 42 मीटर्स पे, तो कितना है मेरा 25.6, 25.6, ठीक है। फिर थोड़ा और आगे आया, कहाँ पे 60 मीटर पे, तो कितना मिला 29 मीटर्स, 29 मीटर्स। और फिर आखिरी में लास्ट में जब 75 मीटर्स पे पहुँचा, 75 मीटर्स पे पहुँचा तो मेरे को कितना मिल गया 31.5। तो ये मेरा बन गया फिगर, ठीक है, समझ में आया। अब इसमें मेरे को सिंपल सा मेरा फॉर्मूला होता है जो वो मैं आपको बता रहा हूँ। क्या फॉर्मूला है मेरा डेल निकालने का, ठीक है, मतलब मेरे को टोटल एरिया चाहिए ना, तो यहाँ पर एरिया को मैं डेल से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे को टोटल एरिया चाहिए, तो area for first, area for second, area for third, area for fourth, area for fifth, जब पांचों को प्लस कर दूंगा तो मेरे को टोटल एरिया मिल जाएगा, ठीक। तो एरिया का फॉर्मूला है सीधा इसमें D by two O one plus O two, ठीक। What is D, यहाँ से यहाँ तक के बीच का डिस्टेंस is D, ठीक। तो मैं कैसे निकालूंगा इसके लिए, पहले के लिए टेन माइनस ज़ीरो, ये ज़ीरो है, ये टेन है, ठीक है। दूसरे के लिए कैसे निकालूंगा, ट्वेंटी फाइव माइनस टेन, यहाँ से यहाँ तक। फिर यहाँ से यहाँ तक चाहिए तो कैसे निकालूंगा, forty two minus twenty five, ठीक। सिमिलरली, और ओ क्या है मेरा, ओ is this, ये this is O one, this is O two, फिर O, O three, O four, O five, O six, correct. चलो निकालें, तो पहले फर्स्ट के लिए निकाल लेते हैं। तो area for first trapezoid कितना है, इसको मैं डेल वन से रिप्रेजेंट करता हूँ। ऊपर देखो फॉर्मूला डी है, डी निकालना है, टेन माइनस ज़ीरो पहले बताया अपॉन टू, उसके लिए पहले के लिए ओ वन कितना था मेरा, देखो यहाँ पर है फिफ्टीन पॉइंट फाइव और ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू, ठीक है, तो fifteen point five plus twenty six point two, ठीक है, कितना आ जाएगा मेरा two hundred eight point five metre का स्क्वायर, ठीक। सेकंड के लिए निकालना है डेल टू, फिर डी चाहिए, डी कैसे निकालूंगा, ट्वेंटी फाइव माइनस टेन, ठीक, twenty five minus ten by two, ठीक, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू, देखो twenty six point two plus thirty one point eight plus thirty one point eight, ठीक है, जब मैं इसको निकालूंगा तो कितना आएगा, फोर थर्टी फाइव मीटर का स्क्वायर। डेल थ्री चाहिए, डेल थ्री कैसे आएगा मेरा, देखो forty two minus twenty five, forty two minus twenty five by two, bracket में कितनी वैल्यू है, thirty one point eight plus twenty five point six, thirty one point eight plus twenty five point six. When I'll calculate this, this will come out to be four hundred eighty seven point nine meter का स्क्वायर, ठीक। आगे बढ़ें, सेम करना है हमें डेल फोर के लिए। Del four will come out to be sixty minus forty two, same आप देख लेना पीछे क्वेश्चन, अ, में, ठीक है, twenty five point six plus twenty nine point zero, this will come out to be four ninety one point four metre का square. Now del five, area of last trapezoid या फिर फिफ्थ ट्रेपेजॉइड, कितना है मेरा area, seventy five minus sixty by two, twenty nine point zero plus thirty one point five. When I'll put this in calculator, I'll get four fifty three point seven meter का स्क्वायर। अब मेरे को चाहिए टोटल एरिया, तो टोटल एरिया जिसको मैंने डेल से रिप्रेजेंट किया था, del one plus del two plus del three plus del four plus del five, ठीक है, कितना है, पहला टू हंड्रेड एट पॉइंट फाइव, दूसरा फोर हंड्रेड थर्टी फाइव, तीसरा four hundred eighty seven point nine, चौथा four hundred ninety one point four, पांचवा four hundred fifty three point seven. देखो सब निकाल लिया ना। And when I let everything, I'll get two thousand seventy six point five meter का स्क्वायर। ये मेरा बन गया टोटल सोल्यूशन, ठीक है। ये आपके कुछ तीन चार क्वेश्चंस थे जो आपके डाउट्स थे, जो आपके क्लियर कर दिए हैं, ठीक। आपके एग्जाम्स हैं, आप अच्छे से पढ़िए, ऑल द बेस्ट। अब आपको और कोई भी डाउट होगा तो आप फिर से अगेन आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप ज्वाइन कर लीजिए उसको, ठीक। मैं आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा उसका।
आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप, आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे हमको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। आप मेरे को पर्सनली व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने डाउट्स, ठीक। जहाँ भी आपको सुविधा लगे आप मुझे भेज सकते हैं, मैं आपको उसका अगले वीडियो में बना के या फिर आपको बना के व्हाट्सएप पे ही शेयर कर दूंगा या फिर टेलीग्राम पे ही शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ऐसे आप अपने डाउट्स को यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। ऑल द बेस्ट कल के एग्ज़ाम के लिए या फिर जब भी आपको और कोई भी एग्ज़ाम है आगे, ठीक। अच्छे से तैयारी कीजिए। और भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में भी मुझे बोल सकते हैं। Okay, thank you.